दोस्तों, मैं हूं Kiran Thakur. हमारे यूट्यूब चैनल Essential Physics पर आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। हमारे इसी वीडियो में हम लाए हैं interesting questions जो कि हमारे series of physics related questions में से एक है, और आज के क्वेश्चंस हमारे सोलर प्लैनेट सिस्टम में से एक है। तो चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चंस क्या है। हम सभी को प्लैनेट्स के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज रहता है, जैसे कि प्लैनेट्स अपने आप में कलर, साइज या फिर कंपोजिशन में सभी अलग अलग पाए जाते हैं, लेकिन हम सभी एक सिमिलरिटी पे हमेशा देखने को मिलता है और वो है उनका स्फेरिकल शेप। ऐसा क्यों है? क्यों हम पिरामिड, क्यूब या फिर फ्लैट जैसे प्लैनेट को नहीं देखते, या फिर प्लैनेट्स ट्रायंगुलर शेप में क्यों नहीं होते? आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं प्राइमरीली तीन बेसिक क्वेश्चंस पे, और वो हैं, the first one is why are all planets are in spherical shape? Secondly, we'll see what force is responsible for the shape of the planets. Third and finally, we'll see are planets are perfectly spherical. So in this video, we're going to see three questions in detail. So let's get started. सभी प्लैनेट्स का स्फेरिकल शेप होना को एक ही फोर्स से समझा जा सकता है, और वो है ग्रेविटेशनल फोर्स, जो कि हम बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं, समझते हैं। जब हमारे सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स का फॉर्मेशन होना शुरू हुआ तो स्पेस में बिलियंस और बिलियन डस्ट पार्टिकल्स बहुत सारे गैसेस से मेल से मेल से भरा हुआ था। जैसे जैसे ये टुकड़े एक दूसरे से टकराते गए तो वो ऐसे ग्रुप्स बनने लगे जो कि धीरे धीरे बढ़े और वो बड़े होते चले गए। फाइनली ग्रुप ऑफ डस्ट और गैसेस के इन ग्रुप्स ने अपना खुद का ग्रेविटेशनल फोर्स क्रिएट करना शुरू कर दी। जैसे जैसे टाइम बढ़ने लगा तो स्पेस में प्लैनेट्स अपने आप में टकराते गए और उसी के कारण से वो हॉट होके लिक्विड फॉर्म में एक कोर में समाते गए। सभी प्लैनेट्स का ग्रेविटेशनल फोर्स उसके सेंटर्स में फॉर्म होते गए, यानी कि कोर बनाने लगे। ये कोर से हर डायरेक्शन में समान रूप से अट्रैक्ट करते गया। इसी प्रकार सभी लिक्विड हुए मटेरियल्स को स्फेरिकल फॉर्म में अट्रैक्ट करने लगा। साइंटिस्ट इसी प्रोसेस को आइसोस्टैटिक एडजस्टमेंट कहते हैं।
प्लैनेट्स का कोर साइकिल के व्हील के सेंटर के समान है। जहां प्लैनेट्स का सेंटर ग्रेविटेशनल फोर्स का सोर्स होता है, वहां व्हील के स्पोक्स की तरह ग्रेविटेशनल फोर्स हर डायरेक्शन में समान रूप से अट्रैक्ट करता है, जिसका रिजल्ट एक सर्कुलर और अगर हम थ्री डी में देखें तो एक स्फेरिकल शेप में होता है। व्हाटसोएवर प्लैनेट्स रियलिटी में पूरी तरह स्फेरिकल नहीं होते, क्योंकि वे हमेशा स्पिन करते हैं। जब प्लैनेट स्पिन करते हैं तो ग्रेविटेशनल फोर्स के ऑपोजिट में एक स्पिनिंग फोर्स फॉर्म होता है, जिससे प्लैनेट अपने इक्वेटर के चारों ओर घूमते हैं। साइंटिस्ट इस एडिशनल एक्स्ट्रा विड्थ को इक्वेटोरियल ब्लॉक कहते हैं। उम्मीद करते हैं काफ़ी कुछ जानने को मिला हुआ इसी वीडियो के दौरान। So thank you so much for watching this video. Have a nice day. Bye bye.